नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की सलफाजाइड M80 टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है सलफाजाइड M80 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सलफाजाइड M टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहाँ भी डिसकस करेंगे की सलफाजाइड M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए सलफाजाइड M एक ब्रैंड नेम है सलफाजाइड M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है सल्फाजाइड M टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन लिकलेजाइड 80 mg और मेटफोर्मिन 500 mg होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली सल्फाजाइड M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है सल्फाजाइड M टैबलेट का उप्योग टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है सल्फाजाइड M टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को कम करती है शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़ह से किड्नी डैमेज हो सकती है आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को नियंतरन में किया जा सकता है यदी किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती को डायबिटीस की समस्या है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में सलफाजाइड एम टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सलफाजाइड एम टैबलेट की वज़े से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे जुकाम होना, खासी होना, गले या फेफरों में इनफेक्शन होना, दस्त होना, कब्स होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, शरीर के जोडों वो मासपेशियों में दर्ध होना, मुह के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होन और सिर्दर्ध होना आदी साइड इफेक्ट्स सल्फाजाइड M टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा सल्फाजाइड M टैबलेट को शुगर कम करने की अन्य दवाओं के साथ लेने से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। सल्फाजाइड M टैबलेट की वजह से एलर्जिक रियेक्शन भी हो सकता है। तो आपको सल्फाजाइड M टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या तवचा पर सूजन, तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशिस या एकदम से बुखार होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि ये लक्षण allergic reaction के हो सकते हैं और allergic reaction होने पर तुरंथ medical treatment की आवशक्ता होती है। अब हम डिसकस करेंगे की सल्फाजाइड M टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है। सल्फाजाइड M टैबलेट को खाना खाते समय बीच में लेना recommended होता है। या सल्फाजाइड M टैबलेट को खाना शुरू करने से तुरंथ पहले लेना recommended होता है। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सल्फाजाइड M टैबलेट को दिन में एक से लेकर दो बार लेने की सलाह देते हैं। सल्फाजाइड M टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में बलड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको सल्फाजाइड M टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की सल्फाजाइड M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको सल्फाजाइड M टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता वतनाव से बचना चाहिए परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदी आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको सल्फाजाइड M टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए। और आपको Sulfagide M Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए। Pregnant महिलाओं में blood sugar के level को नियंत्रन में करने के लिए insulin को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Sulfagide M Tablet का सेवन करना recommended नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका Sulfagide M Tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।